नमस्कार, आज हम बीए पार्ट फर्स्ट ईयर के पाठ्यक्रम के अनुसार एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं, जिसका नाम है औद्योगिक क्रांति, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन। और औद्योगिक क्रांति मैं ये कहना चाहूँगा कि विश्व इतिहास का एक महत्वपूर्ण टॉपिक तो है ही बीए पार्ट फर्स्ट ईयर के लिए। ये टॉपिक एक नॉर्मली विश्व में जो परिवर्तन हम उत्तरोत्तर श्रृंखला देखते हैं प्रोग्रेस की, उसकी कड़ी में एक बहुत बड़ा परिवर्तन था जिसने पूरे विश्व में बहुत बड़े परिवर्तन किए। औद्योगिक क्रांति की वजह से बड़ा चेंज देखने को मिला। तो एक प्रकार से इसको क्रांति इसलिए उद्घोषित किया जाता है कि जब एक व्यापक परिवर्तन होते हैं तो उस शब्द के लिए क्रांति शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। और औद्योगिक का मतलब ये था कि अब तक जो कार्य हम अपने हाथ से करते थे वो कार्य अब उद्योगों में बड़ी-बड़ी मशीनों के माध्यम से होने लग गए, इसलिए इस शब्द का नाम पड़ा, वो क्या पड़ा, औद्योगिक क्रांति। तो औद्योगिक क्रांति शब्द जो है वो अगस्टे ब्लैंक्वी द्वारा अठारह सौ सैंतीस में एक फ्रांसीसी अर्थशास्त्री द्वारा जो है वो सबसे पहले गढ़ा गया था, ठीक है, जो बिजली से चलने वाली मशीनरी के साथ कारखानों में सरल उपकरणों के साथ घरों में किए गए उद्योगों से होने वाली और आर्थिक सामाजिक परिवर्तनों को निरूपित करने के लिए शब्द का उन्होंने यूज किया था। इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन शब्द का इस्तेमाल यूरोपीय विद्वान में, जैसे फ्रांस में जॉर्ज माइकल और जर्मनी में फ्रेडरिक एंगल्स ने किया था, याद रखना, ठीक है। ये इतने प्रश्न नहीं पूछता है। मूल रूप से अर्नोल्ड टॉयनबी ने अपनी जो किताब लिखी थी अठारह सौ बयासी में, लेक्चर्स ऑन इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, तो लेक्चर्स ऑन इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो किताब थी उसमें उन्होंने इस पे स्पेशली शब्द का अंग्रेजी में इस्तेमाल किया था। तो अंग्रेजी में इस शब्द का इस्तेमाल करने वाले कौन थे, अर्नोल्ड टॉयनबी थे। तो इंग्लैंड में सबसे पहले शब्द का प्रयोग करने वाले, क्योंकि औद्योगिक क्रांति की जो शुरुआत होती है दोस्तों वो कहाँ से होती है, इंग्लैंड से होती है। और कौन से क्षेत्र से होती है, तो सूती वस्त्र उद्योग से होती है। तो अर्नोल्ड टॉयनबी ने सबसे पहले इस शब्द का प्रयोग अपने पुस्तक इंग्लिश में लेक्चर्स ऑन इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन शब्द में किया, जिसमें उन्होंने कहा था कि औद्योगिक क्रांति कोई आकस्मिक घटना नहीं है, अपितु विकास की क्या है, सतत प्रक्रिया है। जिसमें उन्होंने दो अवस्थाएं बताई थी, 1750 से 1850, फिर 1850 से लगातार वर्तमान में जो हो रहा है, ठीक है। तो पहली बार इसका इस्तेमाल किया 1760 से 1820 के बीच जो औद्योगिक विकास में जो परिवर्तन हुए उनके इसलिए इस्तेमाल किया था उन्होंने। तो एक प्रकार से 18वीं शताब्दी के मध्य जो परिवर्तन है उन शब्द के लिए इस, इस शब्द का इस्तेमाल किया गया। आगे देखिए, औद्योगिक क्रांति ने विनिर्माण के तरीकों को बदलकर मानव जीवन को बदल दिया। जिस तरह से लोगों ने एक जीवित और उसके लिए उपयुक्त उत्पादों को बनाया, मतलब एक प्रकार से हमारा जीवन चेंज हुआ। एक प्रकार से एक इतिहासकर्ता हुए हैं, इतिहासकार हुई हैं श्रीमती एल सी ए नोल्स, उन्होंने छह बड़े परिवर्तन बताए थे कि इंजीनियरिंग का विकास हुआ, लोहे के निर्माण में क्रांति आई, वस्त्र उद्योग में भाप और जल शक्ति का उपयोग हुआ, रसायन उद्योग का विकास हुआ, कोयले की खानों का विकास हुआ, परिवहन के साधनों का विकास हुआ। तो एक व्यापक शब्द है, इसमें व्यापक परिवर्तन थे औद्योगिक क्रांति में, ठीक है। इसी प्रकार एक सामान्य रूप से एक परिभाषा में बताऊँ, डब्ल्यू साउथ गेट के शब्दों में, औद्योगिक क्रांति औद्योगिक प्रणाली में परिवर्तन थी जिसमें हस्तशिल्प, यानी कि अब तक हम जो कार्य हाथ से कर रहे थे वो शक्ति संचालित यंत्रों से होने लग गया और जो औद्योगिक संगठनों में जो परिवर्तन हुए उसके लिए ये शब्द का इस्तेमाल किया गया औद्योगिक क्रांति। तो यानी उत्पादन में परिवर्तन, निर्माण प्रणाली में परिवर्तन और श्रमिकों की जो स्थिति है उसमें जो परिवर्तन, इन सभी परिवर्तनों के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों वो क्या किया जाता है, औद्योगिक क्रांति शब्द इस्तेमाल किया जाता है। अब आगे देखिए, सबसे पहले औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में हुई और इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति जो हुई वो कौन से क्षेत्र से प्रारंभ हुई थी? सूती वस्त्र उद्योग से, याद रखना, ठीक है ना। सूती वस्त्र उद्योग से बहुत बार ये प्रश्न पूछ लेता है। सूती वस्त्र उद्योग से जो है औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई। इसके अंतर्गत जो परिवर्तन हुए, नॉर्मली वे में मैं आपको बता दूँ कि सबसे इंपॉर्टेंट परिवर्तन ये था कि जो कार्य पहले हाथ से होता था वो मशीन से होने लगा, ठीक है। मशीनों में भी पहले जो जल शक्ति का इस्तेमाल होता था वो वाष्प शक्ति का इस्तेमाल होने लगा, विद्युत का इस्तेमाल होने लगा, बड़े बड़े कारखाने खोले गए, ठीक है, पूंजी का बड़ा एक उपयोग बढ़ा, ठीक है, सामूहिक श्रम की शुरुआत हुई, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की शुरुआत हुई। एक प्रमुख चेंज थे औद्योगिक क्रांति शब्द में। और ये एक प्रकार से औद्योगिक क्रांति शब्द को चार क्रांतियों से हम उद्घोषित करते हैं। यानी औद्योगिक क्रांति का कारण जब हम पढ़ते हैं तो उसके रीजन में सबसे बड़े चार कारण आते हैं, जिसको बोलते हैं तो जनसंख्या क्रांति, जनसंख्या की अचानक से बढ़ जाना, वस्तुओं की मांग बढ़ना, ठीक है, और इससे मांग बढ़ने के लिए उद्योगों की और नए आविष्कारों की ओर बढ़ना, कृषिगत क्रांति, कृषि में अचानक से जो परिवर्तन हुए और उन परिवर्तनों से जो एक आपका कच्चा माल आपके पास अधिकतर उपलब्ध हुआ, व्यावसायिक क्रांति, व्यापार वाणिज्य की जो अचानक से हुई, बैंकिंग सुविधाएँ हुई, ठीक है, अंतर्राज्यीय व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बढ़ा, और परिवहन क्रांति यानी कि जो सड़क परिवहन संचार क्रांति में जो परिवर्तन हुए, उन चारों क्रांतियों ने मिलकर एक प्रकार से औद्योगिक क्रांति की नींव बनाई। तो सबसे पहले इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति क्यों हुई, इसकी हम बात कर रहे हैं। तो इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के कारण क्या था, देखिए। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इंग्लैंड में राजनीतिक और आर्थिक परिस्थितियाँ उस देश में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत के लिए सबसे उपयुक्त थी। राजनीतिक परिस्थितियों का मतलब था बड़ी शांतिमय स्थिति थी, ठीक है, और वहाँ के जो शासक थे उस समय की जो राजनीतिक स्थिति थी वो इस चीज़ को, व्यापार को बढ़ाने के लिए, ठीक है ना, वो इच्छुक थे। सबसे बड़ी बात थी उनकी इच्छा शक्ति थी। ये लगभग पचास साल बाद यूरोप के मुख्य महाद्वीप और विदेशों में धीरे धीरे बाद में अन्य देशों में फैला। तो औद्योगिक क्रांति के प्रमुख कारणों में जैसे हम कृषि क्रांति की बात करते हैं, जनसंख्या विस्फोटन, जनसंख्या अचानक से बढ़ना, व्यापारिक प्रतिबंधों की समाप्ति यानी व्यावसायिक क्रांति की एक शुरुआत हुई, पूंजी व नई प्रौद्योगिकी के सामने नए नए आविष्कार हुए, लौह उद्योग में, कृषिगत क्षेत्र में, पशुपालन क्षेत्र में, ठीक है, वस्त्र उद्योग में, परिवहन क्षेत्र में जो परिवर्तन है उनकी चर्चा आगे करेंगे अपन। पुनर्जागरण काल का एक बड़ा योगदान हुआ, उनसे लोगों का भौतिक जीवन में की ओर रुझान हुआ, ठीक है, धर्म की सच्चाई उनके सामने आई, ठीक है, तो उनसे एक व्यापार के लिए बड़ा एक अच्छा माहौल तैयार हुआ। प्रबोधन जिसको अपन बोलते हैं, जागृति, नवजागृति, राष्ट्रवाद की भावना भी एक प्रमुख कारण था। राष्ट्रवाद का मतलब होता है कि मेरा राष्ट्र सबसे आगे होना चाहिए, मेरा राष्ट्र श्रेष्ठ कैसे बने। तो प्रत्येक राज्य ने, प्रत्येक राष्ट्र ये सोचने लग गया कि हम व्यापार वाणिज्य क्षेत्र में कैसे प्रभुत्व स्थापित करें।
कारखाना प्रणाली भी एक प्रमुख कारण था कि एक साथ बहुत सारे लोग मिलकर कार्य करते हैं, कार्य का विभाजन होता है, ठीक है, उनसे बड़ी बड़ी व्यापक लेवल पे वस्तुओं का उत्पादन होता है। तो ये प्रमुख औद्योगिक क्रांति की थीम बता रहा हूँ आपको कि मुख्य कारण थे। इंग्लैंड में देखिए, इंग्लैंड में पहला कारण था ब्रिटेन के विदेशी व्यापार का व्यापक विस्तार। अब देखिए ब्रिटेन में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति क्यों हुई, उसके बड़े कारण थे। तो ब्रिटेन जो था विदेशी बाजारों में ब्रिटेन के व्यापार में व्यापक विस्तार हुआ, सबसे बड़ा कारण था। यानी अचानक से अंग्रेजों ने अलग अलग देशों में, जिनमें जहाँ डचों का प्रभुत्व था, स्पेन का प्रभुत्व था, ठीक है, हॉलैंड फ्रांस का प्रभुत्व था, इनको सबको हटाकर और अपना पूरा साम्राज्य जो है अपने कब्जे में ले लिया। तो सबसे बड़ा कारण जो था वो व्यापार में व्यापक विस्तार तकनीक क्रांति के प्रमुख कारणों में से एक था। सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी दौरान ब्रिटेन ने एक व्यापक औपनिवेशिक साम्राज्य को मतलब जो स्पेन, हॉलैंड और फ्रांस का साम्राज्य था उसको समाप्त करके अपना औपनिवेशिक साम्राज्य बना लिया, ठीक है। तो इनको एकदम से बाहर कर दिया था किनको, फ्रांस को, स्पेन को, हॉलैंड को। परिणामस्वरूप ब्रिटेन ने इन बाजारों में एक प्रकार का एकाधिकार प्राप्त कर लिया। अब जब पूरा व्यापारिक साम्राज्य, औपनिवेशिक साम्राज्य ब्रिटेन के हाथ में आ गया तो उनको एक कच्चे माल की उपलब्धता हो गई, तैयार माल को बेचने के लिए एक मार्केट मिल गया। तो सबसे बड़ा कारण था कि एक व्यापारक व्यापक औपनिवेशिक साम्राज्य का ब्रिटेन के पास होना। इन बाजारों में ब्रिटिश सामानों की बढ़ती मांग ने ब्रिटिश निर्माताओं को मशीन के तरीकों को अपनाने के लिए प्रोत्साहन दिया कि जब इतनी मांग है वस्तुओं की तो हमें व्यापक लेवल पर उत्पादन करना पड़ेगा। ये सर्वविदित है कि अठारहवीं शताब्दी की मशीनी आविष्कार जैसे कताई मशीन का आविष्कार, हरग्रीव्स की जेनी का, आर्कराइट का जल फ्रेम, क्रॉम्पटन का खच्चर, कोटराइट का पावर लूम, ये आविष्कार ऐसे थे जिन्होंने सूती कपड़े के उत्पादन को बढ़ाने के लिए किया गया था और भारत में इनकी काफ़ी मांग थी। बिरनी के अनुसार इन आविष्कारों को कभी कभी औद्योगिक क्रांति का प्राथमिक कारण भी कहा जाता है। वास्तव में केवल माध्यमिक कारण थे, बड़ी मात्रा में सस्ते माल को चालू करने के लिए मशीनें बेकार है जब तक कि बाजार में वृद्धि को अवशोषित करने में सक्षम नहीं हो। मतलब जब बाजार में मांग नहीं रहेगी तो ये मशीनें भी कोई काम की नहीं है। तो बड़ी चीज़ थी कि ब्रिटेन के माल को खरीदने के लिए एक औपनिवेशिक साम्राज्य में बड़ी मांग थी। यांत्रिक खोजों में अक्सर दुर्घटना के कारण होने की उपस्थिति रहती है, लेकिन अनजाने में सफल आविष्कारक समाज की बदलती जरूरतों को उसके निर्धारित सीमा के भीतर काम करता है। दूसरा रीजन था पूंजी की उपलब्धता, ठीक है। अब पूंजी की उपलब्धता क्या थी कि ब्रिटेन के पास जो है व्यापारिक रूप से पूंजी उपलब्ध थी। अब उस पूंजी जब व्यापारियों के पास बच रही थी तो उस पूंजी का उपयोग कहाँ करें, तो आविष्कारों में करेंगे, ठीक है, वो उद्योगों में करेंगे, वो नए कारखानों की स्थापना में करेंगे। तो पूंजी की उपलब्धता भी एक औद्योगिक क्रांति का इंग्लैंड में होने का बड़ा कारण था, ठीक है। इंग्लैंड की विशाल राशि जो उसके बढ़ते व्यापार के मुनाफे से बाहर हो गई थी, ने उसे मशीनरी और इमारतों पर बड़ी रूपरेखा बनाने में सक्षम बनाया, जिसके बदले में नए तकनीकी विकास में योगदान दिया। इसके अलावा इंग्लैंड में बैंक ऑफ इंग्लैंड द्वारा अन्य देशों के समृद्ध व्यापार से प्राप्त ऋण योग्य पूंजी की एक बड़ी राशि थी। इस राजधानी ने इंग्लैंड को अन्य यूरोपीय देशों में एक मोर्चा मोरी करने में मदद की। सिंपल वे में आपको ये समझना है कि ब्रिटेन के पास, व्यापारियों के पास बड़ी पूंजी की उपलब्धता होना भी एक कारखाना प्रणाली को औद्योगिक क्रांति की भूमिका तैयार करने में योगदान दिया।
अंग्रेजी शोधकर्ताओं के मन की व्यवहारिक तुलना। एक अन्य कारण जिसे तकनीक क्रांति में इंग्लैंड की अगुवाई में योगदान दिया, जिसमें वह था कि अंग्रेजी वैज्ञानिक और इंजीनियरों के दिमाग में एक व्यवहारिक झुकाव था। यानी व्यवहारिकता मतलब वो प्रैक्टिकल थे, समय के साथ चलने वाले लोग थे। उन्होंने समय की ज़रूरतों को ध्यान में रखते आविष्कार किया। उन्होंने मुख्य रूप से विज्ञान के उन आविष्कारों पर ध्यान केंद्रित किया जिनकी व्यवहारिक उपयोगिता थी। यह उन महाद्वीपीय वैज्ञानिकों के पूर्ण विपरीत था जो बिजली में अनुसंधान पर ध्यान केंद्रित करते थे, रसायन आदि जो तत्काल लागू प्रासंगिकता पक्ष में नहीं थे। मतलब ब्रिटेन के जो वैज्ञानिक थे, ब्रिटेन के जो अन्वेषक थे, उनका मूल उद्देश्य ये था वो परिवर्तन लाना, उन चीज़ों का आविष्कार करना जो तात्कालिक रूप से हमारे लिए फायदेमंद है। छोटी आबादी, इंग्लैंड की आबादी का छोटा आकार जो इंग्लैंड के बढ़ते व्यापार का सामना नहीं कर सकता था, कोई आवश्यकता थी कि बढ़ती मांग के अनुरूप उत्पादन को बनाए रखने के लिए नए उपकरणों का पता लगाया जाए। यह कपड़ा उद्योग के साथ कोयला उद्योग के परिवर्तनों में सबसे अच्छा है, तो भी एक रीजन रहा। सामाजिक और राजनीतिक स्थिरता होना ब्रिटेन में। ब्रिटेन ने न केवल व्यापार की पूर्ण स्वतंत्रता का आनंद लिया, बल्कि एक द्वीपीय स्थिति बनाई जिसने युद्ध के विनाशकारी परिणामों से बचाया। यानी ब्रिटेन की जो भौगोलिक स्थिति थी वो बहुत शानदार थी, ठीक है ना। और ये भौगोलिक स्थिति का ये कारण था कि तीनों तरफ समुद्र से घिरा हुआ था एक प्रकार से, तो व्यापारिक आक्रमण जो थे उनसे वो बचा हुआ था, ठीक है। इनसे वहाँ राजनीतिक स्थिरता थी और आर्थिक रूप से भी उसको व्यापारिक रूप से बड़ा फायदा था। तो इंग्लैंड में प्रचलित इस सामाजिक स्थिरता ने लोगों को उन क्षेत्रों में निवेश करने के लिए प्रोत्साहित किया जहाँ वे भविष्य में उच्च लाभांश प्राप्त करने की आशा कर सकते थे। तो ये राजनीतिक और सामाजिक स्थिरता भी एक बड़ा रीजन था। कोयले और लोहे की खान की उपलब्धता, ये बहुत बड़ा कारण बताया जाता है कि इंग्लैंड में जो कोयला और लोहे की खानें वो दोनों आसपास थी, ठीक है। और इससे मशीन निर्माण हेतु पक्का लोहा आवश्यक होता है। अब प्राकृतिक संसाधन जब प्रचुर होते हैं और पास पास में होते हैं तो वहाँ औद्योगिक विकास निश्चित रूप से संभव होता है। फिशर ने कहा था कि ब्रिटेन को औद्योगिक पूंजीवाद के अग्रणी होने में जिस कारण ने योगदान दिया वो सबसे महत्वपूर्ण था प्राकृतिक संसाधन, लोहे और कोयले का पास पास उपलब्ध होना। तो एक बहुत बड़ा रीजन था ब्रिटेन में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति का कोयले और लोहे की खदान का उपलब्ध होना। लोहा इसके परिवहन परिवहन आदि के लिए बड़ी मात्रा में कोयले की आवश्यकता और कोयला खनन की तकनीक में सुधार की आवश्यकता थी, इसलिए धीरे धीरे इनमें बहुत सारे सुधार किए गए। कृषि क्रांति, ब्रिटेन में कृषि क्रांति पहले हो चुकी थी जिसने अंग्रेजी समाज को बहुत बदल दिया था। इसने न केवल नए उद्योगों को चलाने के लिए आवश्यक कच्चे माल को उपलब्ध करवाया, अपितु नए कारखानों में बड़ी संख्या में खेती और मजदूरों को रोजगार के लिए उपलब्ध करवाया। तो कृषिगत क्रांति होने से भी एक प्रकार से बड़ा फायदा हुआ। एक तो कच्चा माल उपलब्ध हो रहा है, एक नए श्रमिक जो है वो आसानी से उपलब्ध हो रहे हैं, तो एक बड़ा रीजन था। उद्यमी लोगों की उपस्थिति, यानी ब्रिटेन में व्यापार वाणिज्य करने वाला एक व्यापारिक वर्ग उपस्थित था जो नए परिवर्तन करने के लिए आतुर था, जो कारखानों की स्थापना करने के लिए आतुर था। इंग्लैंड में तकनीकी परिवर्तन संभव लोगों की एक बड़े वर्ग की उपस्थिति के कारण संभव हो गए थे, जिनके पास उद्यमी भावना और आवश्यक तकनीकी गुण थे। इसके अलावा इस वर्ग के लोगों के पास क्षमताएं होती थी और बड़े उद्यम और श्रम शक्ति के संचालन के आदि थे। ये लोग नई तकनीकों की खोज के लिए धन का निवेश करने और उन तकनीकों का उचित परीक्षण करने के लिए तैयार थे। तो ये भी बड़ा रीजन था कि वहाँ एक उद्यमी वर्ग का उपलब्ध होना, जोखिम लेने वाला निजी क्षेत्र होना, देश के एक बड़े निजी क्षेत्र की मौजूदगी जिसमें व्यक्तिगत व्यवसाय जोखिम उठाने की बड़ी क्षमता रखते हैं, यानी बिना रिस्क की ज़िंदगी में कुछ नहीं हो सकता, और यहाँ के जो व्याप निजी क्षेत्र था वो रिस्क लेने के लिए तैयार था, तो इसने भी एक बड़ा योगदान दिया।
परिवहन के बेहतर साधन होना। इंग्लैंड के पास यूरोप के किसी भी अन्य देश की तुलना में परिवहन के साधनों का एक बेहतर नेटवर्क था, जिसने औद्योगिक क्रांति में बहुत मदद की। इस कार्य में सरकार ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसने सड़कों के सुधार और नहरों के निर्माण पर काफ़ी राशि खर्च की। तो तीनों तरफ से समुद्र था, व्यापार पे उसका एकाधिकार था, ठीक है। तो एक परिवहन के बेहतर संसाधन थे जिनसे कि सामान को ले जाया और लाया जा सके आराम से, आसानी से, एक बड़ा कारण था। और देखिए भौगोलिक स्थिति, इंग्लैंड की भौगोलिक स्थिति ने औद्योगिक क्रांति में बहुत मदद की। यूरोप की मुख्य भूमि से कटा होने के कारण इंग्लैंड नेपोलियन संघर्ष के युद्ध और उथल पुथल से मुक्त रहा। देश में हालात काफ़ी स्थिर बने रहे। इन स्थिर स्थितियों ने इंग्लैंड को लड़ाई, क्षति और जीवन के नुकसान के डर के बिना अपनी औद्योगिक क्षमता विकसित करने में सक्षम बनाया। तो भौगोलिक स्थिति भी बड़ा रीजन था। अंग्रेजी सामाजिक और राजनीतिक प्रणाली बड़ी लचीलापन था। चर्चा कर ली थी हमने कि ऊपरी जो शासक वर्ग था वो बढ़ाने के लिए व्यापारी को प्रोत्साहित करने के लिए तैयार था। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि अन्य यूरोपीय देशों की तुलना में इंग्लैंड को कई मामलों में अधिक अनुकूल रूप से रखा गया। यानी मुख्य रूप से आपको दिमाग में रखना है कृषिगत क्रांति का होना, इंग्लैंड की भौगोलिक स्थिति का होना, प्राकृतिक संसाधनों का होना, इंग्लैंड के निवासियों की जो सामाजिक स्थिति थी वो बहुत ऊंच सोच थी, प्रोग्रेसिव सोच थी, ठीक है। और वहाँ एक औपनिवेशिक विशाल औपनिवेशिक साम्राज्य था जहाँ से कच्चा माल भी प्राप्त हो सकता है और वहाँ बेचने के लिए, तैयार माल बेचने के लिए मार्केट भी उपलब्ध हो सकता है, ठीक है। राजनीतिक स्थिति और आर्थिक स्थिति यानी पूंजी की उपलब्धता वहाँ पे थी, ठीक है। तो ये सब कारण थे जिसने इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति होने के लिए एक प्रकार से प्रमुख कारण थे जिनसे जिम्मेदार निभाया। और एक इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति बैंकों की बैंकिंग प्रणाली की स्थापना हो चुकी थी, तो बैंकिंग प्रणाली ने भी एक बड़ा योगदान दिया। तो ये समुद्र से घिरा होने के कारण देश के बंदरगाहों का विकास हुआ। इन व्यापारिक कारणों में लिख सकते हैं अनुकूल जलवायु, कोयला, लोहे की उपलब्धता, नदी की उपलब्धता, ठीक है। तो ये प्रमुख कारण थे। जनसंख्या वृद्धि के फलस्वरूप इंग्लैंड में वस्तु की मांग बढ़ी। अचानक से जनसंख्या जब बढ़ी तो वस्तुओं की मांग की आवश्यकता उद्योग के लिए कामगारों की व्यवस्था भी हुई, ठीक है। कई देशों पर इंग्लैंड का व्यापारिक औपनिवेशिक अधिकार होने से पूंजी की उपलब्धता होना, ठीक है। पुनर्जागरण और प्रबोधन एक रीजन था ही। औपनिवेशिक विस्तार पे इंग्लैंड को कच्चे माल और बड़े बाजार की उपलब्धता हुई। फ्रांसीसी क्रांति के बाद वहाँ व्यापार का ह्रास हुआ जिसका सीधा फायदा इंग्लैंड को मिला। नई कृषि विधियों के आगमन से कृषि उत्पादन में वृद्धि हुई। जर्मनी जमींदारों ने अतिरिक्त आय का निवेश कारखानों उद्योगों में किया। इसके साथ मशीनों ने खेती के लिए मजदूर की आवश्यकता को काफ़ी हद तक कम किया। तो ये प्रमुख रीजन थे जिन्होंने इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के लिए एक प्रकार से भूमिका तैयार की। औद्योगिक क्रांति के दौरान प्रमुख आविष्कार महत्वपूर्ण तथ्य। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड से हुई। कहाँ से हमने बात की, सूती कपड़ा उद्योग से, ठीक है। तो देखो जब अपन बात करते हैं क्रांति की शुरुआत की, ठीक है, तो बहुत सारे चीज़ें मतलब एक प्रकार से आविष्कार हुए, ठीक है। और जिन्होंने इन आविष्कारों ने एक प्रकार से भूमिका निभाई इंग्लैंड में कि कौन से प्रमुख आविष्कार थे, कौन से प्रमुख विभिन्न क्षेत्रों में परिवर्तन हुए और इन परिवर्तनों से जो चेंज आया, ठीक है ना, उन्होंने बहुत बड़ा परिवर्तन किया। और औद्योगिक क्रांति में बड़े परिवर्तन ये थे कि एक तो सत्रह सौ तैंतीस में जॉन के ने फ्लाइंग शटल ठीक है ना। तो फ्लाइंग शटल जो बनाया था, छेदन यंत्र एक प्रकार से कपड़े बुनने की गति में तेजी आना। जेम्स हारग्रीव्स ने स्पिनिंग जेनी बनाया सत्रह चौंसठ में, जिसमें आठ तक कुएँ के चरखे से एक साथ सूत का जाना संभव हुआ। आर्कराइट ने वाटर फ्रेम नामक सत्रह सौ उनहत्तर में जल शक्ति चलने वाला यांत्रिक चरखा बनाया। सत्रह सौ उनहत्तर में म्यूल नामक यंत्र बनाया सैमुअल क्रॉम्पटन ने, जो वाटर फ्रेम और स्पिनिंग जेनी को मिला के बनाया गया। इससे सूत काटने की जो गति वो बहुत तेज हो गई। पावर लूम यंत्र का आविष्कार कार्टलाइट ने सत्रह सौ पिचासी में किया। इसी प्रकार व्हिटनर ने कॉटन जीन का सत्रह सौ निन्यानवे में निर्माण किया, जिससे कपास से बिनौले अलग करने से जो है वो पृथक करना संभव हुआ। तो ये बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन थे। ब्रिटिश जमादार ड्रिल अपनी चर्चा कर ली अपने, ठीक है। ये कृषि क्षेत्र में जो प्रमुख परिवर्तन थे, इनके द्वारा बीज को पर्याप्त मात्रा में निश्चित पंक्तियों बोया जा सकता था। उस मशीन के उपयोग से बीज को बोने का काम अधिक व्यवस्थित और सही तरीके से किया जा सकता था। उसके बाद कृषि क्षेत्र में अन्य परिवर्तनों में टाउनसेंड ने किसानों को रोटेशन में बढ़ती फसलों के फायदे, मतलब कृषि क्षेत्र में क्या परिवर्तन हुए, टाउनसेंड ने फसलों के बारे में बताया, ठीक है। और एक तिहाई भूमि छोड़ना आवश्यक नहीं था, भूमि के प्रति उपज को दोगुना कर दिया गया। मिट्टी ने पशु लिए चारे की पैदावार की, पशुपालन का रूपांतरण हुआ। रॉबर्ट बेकवेल नामक अंग्रेज ने पशुपालन को सत्रह सत्तर में एक बड़ा लाभदायक व्यवसाय में बदल दिया। भेड़ों गायों की नस्ल सुधारने के लिए उसने कई प्रयोग किए। कृत्रिम गर्भाधान के नई वैज्ञानिक पद्धति के माध्यम से उसने भेड़ों को पालने में सफलता मिली, जिसमें सामान्यतः भेड़ की तुलना में तिगुना वजन था। वह मवेशियों के प्रजनन में भी सफल रहा, जिससे भेड़ के साथ दूध और मांस की पर्याप्त पैदावार हुई। तो रॉबर्ट बेकवेल की जो पशुपालन प्रणाली थी उसने भी औद्योगिक क्रांति में एक बड़ा योगदान दिया। इसके अलावा देखो कुछ सत्रह सौ बानवे और अठारह सौ पंद्रह के बीच इंग्लैंड में नौ सौ छप्पन संलग्नक अधिनियम पारित किए गए थे। इन अधिनियम से परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि एक लाख बाड़े को लगभग एक लाख कृषि एकड़ कृषि योग्य भूमि में रखा गया, ठीक है। तो बड़े बड़े कृषि फार्म तैयार किए गए इन अधिनियमों के तहत। एक और संलग्नक अधिनियम से कृषि उपज में वृद्धि के लिए जिम्मेदार ठहराया गया। दूसरी ओर इसने गरीब किसानों को अपने छोटे छोटे खेतों को आत्मसमर्पण करने के लिए बड़े बड़े खेत का विकास किया गया और छोटे जो खेत हैं वो गरीब किसानों से लेकर बड़े बड़े खेत उनके बनाए गए। इसलिए अधिनियम ने अर्थव्यवस्था में दीर्घकालिक प्रभाव के मद्देनजर लाभप्रद साबित हुआ। बड़ी संख्या में लोगों को भूमि के दायरे से बाहर थे, उन्होंने अधिनियम में काम करने के लिए मजबूर किया गया। खेती की नई तकनीक, एक समर्थ अंग्रेजी किसान आर्थर यंग ने समकालीन कृषि प्रणालियों का गहन अध्ययन करने के लिए इंग्लैंड, आयरलैंड और फ्रांस का दौरा किया। उसके बाद उन्होंने खेती की नई तकनीक, नई तकनीक क्या थी कि छोटे छोटे खेतों को बड़े बड़े कृषि फार्म में बनाने की तकनीक, इस तरह खेतों में होने वाले हैं छोटे छोटे खेतों के बजाय बड़े बड़े खेत बनाना और उससे एक व्यापारिक उपज में बढ़ोतरी होगी, ये नई तकनीक बोली जाती है, आर्थर यंग ने बनाई। खाद्य खाद्य पैटर्न में परिवर्तन, अठारह चालीस के अंत तक किसानों को पुरानी प्रणाली के अनुसार अपने खेतों का प्रबंधन किया, लेकिन उसी वर्ष एक जर्मन केमिस्ट जस्टोन वान लिबिंग ने साबित किया कि पौधों के लिए मूल आहार पोटास, नाइट्रोजन और फास्फोरस है। तो खाद्य खाद के साथ अवयव की पर्याप्त मात्रा में मिश्रण से मिट्टी की उर्वरता बढ़ जाती है, तो खाद प्रणाली की शुरुआत हुई, इससे एक उपज में वृद्धि हुई, कृषि क्रांति का काम बड़ा रीजन था। मशीनों का उपयोग, मशीनों में उपयोग होने से उत्पादन में समय कम लगने लग गया, कम मात्रा में श्रमिकों की आवश्यकता हुई, ठीक है। तो मशीनों का उपयोग भी एक बड़ा रीजन था।
अभी हमने मैंने आविष्कार चर्चा की थी, सत्रह सौ तिरानवे व्हिटनी ने थ्रेशिंग मशीन का आविष्कार किया, अठारह सौ चौंतीस में साइरस मैकोनी ने घास काटने की मशीन का आविष्कार किया, ठीक है। तो ये ऐसे आविष्कार थे मशीनों के जिनसे बहुत कम समय में उत्पादन बढ़ने लग गया। टेक्सटाइल इंडस्ट्री शुरुआत हुई क्रांति की, देखिए कपड़ा उद्योग से औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई। अठारहवीं शताब्दी के मध्य यूरोप में यार्न के उत्पादन के दो तरीके थे, चरखा और डिस्टॉप यार्न सूत। लेकिन पुराने उद्योग कपड़े की बढ़ती मांग को पूरा करने में विफल रहे। 1750 तक उद्योगों के नए प्रधान कपास का उपयोग करना शुरू किया। इससे पहले इंग्लैंड ने भारत से सूती कपड़े का आयात किया था, यानी भारत सूती कपड़े का आयात इंग्लैंड को करता था, लेकिन कुछ समय बाद में इंग्लैंड ने क्या किया, भारत को ही सूती कपड़े का निर्यात करना शुरू कर दिया। तो वस्त्र उद्योग में बड़े क्रांतिकारी परिवर्तन। फ्लाइंग शटल की भी चर्चा की थी मैंने। फ्लाइंग शटल का निर्माण जॉन के नामक बुनकर ने इसका निर्माण किया था। अब एक दिन, एक जुलाहा एक दिन में दस श्रमिकों के बराबर जो है वो सूत का उत्पादन कर सकता था। फ्लाइंग शटल के बाद जेम्स हारग्रीव्स ने स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया, ठीक है ना। स्पिनिंग जेनी के माध्यम से एक समय में आठ जो है वो सूत का जा सकते थे चरखे के माध्यम से। सत्रह सौ उनहत्तर में रिचर्ड आर्कराइट ने स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया, ठीक है। स्पिनिंग जेनी जो था, मैंने अभी चर्चा की थी आपको कि एक साथ सूत काटा जा सकता था। और औद्योगिक क्रांति वास्तव में सत्रह सौ उनहत्तर में शुरू हुई। उस सत्रह सौ उनहत्तर में क्यों शुरू मानी जाती है? क्योंकि वाटर फ्रेम नामक एक बुनाई मशीन, वाटर फ्रेम किसने बनाई थी? आर्कराइट ने, सत्रह सौ आर्कराइट ने जो है वो वाटर फ्रेम। तो इससे कहते हैं कि औद्योगिक क्रांति की वास्तविक शुरुआत सत्रह सौ उनहत्तर ही मानी जाती है, ठीक है ना। वैसे सत्रह सौ पचास से अठारह सौ पचास के मध्य जो परिवर्तन हुए सब औद्योगिक क्रांति में आते हैं, लेकिन स्पेशली सत्रह सौ उनहत्तर से शुरुआत मानी जाती है। वाटर फ्रेम जो था वो जल शक्ति से चलने वाला यांत्रिक चरखा था, ठीक है। तो आर्कराइट के आविष्कार ने बड़े पैमाने पर सूती कपड़े के उद्योग की नींव रखी और कारखाना प्रणाली की शुरुआत की। सत्रह सौ उन्यासी में सैमुअल क्रॉम्पटन ने कताई, जेनी और पानी के ढांचे के तत्व को मिलाया, एक नई मशीन बनाई जिसे म्यूल कहा गया, ठीक है। ये बहुत तेजी से बारीक सूत काट सकता था। इन आविष्कारों के परिणाम स्वरूप मशीन महीन धागों का बड़ा स्टॉक बाजार में आया। बुनाई मशीनों का उपयोग। सत्रह सौ पिचासी में एडमंड कैटराइट ने पावर लूम का आविष्कार किया, ठीक है। इसके अलावा सत्रह सौ तिरानवे में वेटली ने कॉटन जीन, जिसको मतलब कि कपास में इससे बिनौले तेजी से पृथक करना संभव हुआ, ठीक है। तो ये प्रमुख परिवर्तन थे जिनसे एक बड़ा चेंज हुआ। 1825 में रिचर्ड रॉबर्ट्स ने स्वचालित मशीन, कताई मशीन बनाई। अठारह सौ छियालीस में अमेरिकी नागरिक अलियास हॉबी ने सिलाई मशीन का आविष्कार कर दिया। इसी प्रकार जल शक्ति और पवन ऊर्जा में व्यापक रूप से इनका प्रयोग होने लग गया, ठीक है। सत्रह सौ बारह में अंग्रेज थॉमस न्यूकोमेन ने सबसे पहले खाइयों से पानी निकालने के लिए भाप इंजन का आविष्कार किया, एक बहुत बड़ा आविष्कार था। इसी प्रकार सत्रह सौ उनहत्तर में जेम्स वाट ने न्यू जेम्स वाट ने न्यू केमन के इंजन के दोषों को हटा दिया। सत्रह सौ बारह में जो थॉमस न्यूकोमन के इंजन के दोष थे वो जेम्स वाट ने सत्रह सौ उनहत्तर में जो अपना इंजन का आविष्कार किया वो बहुत ही सस्ता था और बहुत उपयोगी था, ठीक है। सत्रह सौ पचहत्तर में जेम्स वाट ने स्टीम इंजन के निर्माण के लिए उद्योगपति के साथ साझेदारी में कारखाना स्थापित किया। जेम्स वाट का स्टीम इंजन इंग्लैंड के सभी कपड़ा मिलों में लगाया गया।
इसी प्रकार परिवहन में क्रांतिकारी परिवर्तन हुए। परिवहन में कौन से क्रांतिकारी परिवर्तन हुए उनको देख सकते हैं। एक स्कॉटिश इंजीनियर मेकोडम ने सड़क बनाने की प्रक्रिया का आविष्कार किया, ठीक है ना। सड़कों के बनने से सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में बहुत कम समय लगने लग गया। तो सड़क निर्माण की तकनीक जो वर्तमान में होती है वो चीज़ें थी। भारी पत्थरों की मोटी परत लगा देना, उसके बाद छोटे छोटे पत्थरों की एक और परत जमा की और पत्थरों को टार और डामर से ढक देना, ठीक है ना। इसी प्रकार नेहरू का भी जेम्स ब्रिडले ने नेहरू का आविष्कार किया था, तो बड़ा परिवहन क्षेत्र में बड़ा हुआ, ठीक है ना। राइट महोदय ने हवाई जहाज़ का आविष्कार हुआ बाद में। तो लोहा इस पे इस्पात, कुछ वर्षों बाद चारकोल का स्रोत प्रतिदिन देखो, इसके आगे देखो चारकोल के स्थान पे अब्राहिम डर्बी और जॉन रोबेक, ठीक है ना। कोयला को जो चार कोयले को जो एक प्रकार से बनाने का जो तकनीक थी उसमें व्यापक परिवर्तन हुए। तो कोयले के अत्यधिक गर्मी को गलाने और लोहे को अत्यधिक तेजी से और आसानी से परिष्कृत किया, तो इससे कोयले की मांग बढ़ी, कोयला खदानों की संख्या में वृद्धि हुई। हेनरी कोर्ट ने पोखर की तकनीक की खोज की, जिसके बाद स्टील की बहुत शुद्ध और मानक गुणवत्ता निर्माण किया गया, ठीक है। तो ये स्टील निर्माण में बड़ा उपयोगी रहा हेनरी फोर्ड की तकनीक। पुडलिंग की खोज ने इस्पात के उत्पादन में क्रांतिकारी बदलाव लाए। लोहे की गुणवत्ता के साथ विभिन्न प्रकार की मशीनों का निर्माण करना बहुत आसान हो गया। अठारह सौ छप्पन से पहले स्टील के निर्माण की प्रक्रिया बहुत महँगी थी, लेकिन हेनरी बेसेमर ने तेजी से और आर्थिक रूप से स्टील बनाने की प्रक्रिया की खोज की, जो बेसेमर प्रोसेस के नाम से जाना जाता है। बेसेमर प्रोसेस के तहत एक बड़े कंटेनर में पिघले हुए पिग आयरन के जरिए हवा में विस्फोट करके स्टील बनाया जाता था। स्टील का उत्पादन बेसेमर प्रक्रिया और अन्य परिष्कृत प्रक्रियाओं के माध्यम से बड़े पैमाने पर किया गया। इसी प्रकार जल परिवर्तन में बड़ा परिवर्तन हुआ। अमेरिकी इंजीनियर रॉबर्ट फुल्टन ने अठारह सौ सात में पहला स्टीम बोट क्लेरमोंट का आविष्कार किया, ठीक है ना। तो रॉबर्ट फुल्टन ने अठारह सौ सात में पहला स्टीम बोट क्लेरमोंट का आविष्कार किया था। उनकी स्टीम बोट क्लेरमोंट हडसन नदी के माध्यम से रवाना हुई और कुछ लोगों ने फुल्टन का आविष्कार का मजाक भी उड़ाया था उस समय। कुछ लोगों ने इसे टूल ऑफ दानव कहा था जब उन्होंने हडसन नदी को अपने स्टीमर में सफलतापूर्वक पार किया। तो घोर प्रतिद्वंदियों ने फुल्टन के खिलाफ मुकदमा तक लोगों ने दायर कर दिया, लेकिन ये बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ। अठारह सौ अड़तीस में स्टीम बोट सीरियस ने अठारह दिनों में पहली बार अटलांटिक महासागर को पार किया, बहुत बड़ी बात थी, ठीक है। तो स्टीम बोट सीरियस ने जो है वो अटलांटिक महासागर को पार किया, ठीक है। रेलवे इंजन का आविष्कार हुआ। रेलवे इंजन का आविष्कार ने सड़क परिवहन क्षेत्र में क्रांति ला दी। अंग्रेजी इंजीनियर जॉर्ज स्टीफेंसन ने अपने प्रसिद्ध स्टीम इंजन रॉकेट का आविष्कार किया, ठीक है ना। तो ये रॉकेट का आविष्कार किसने किया था? जॉर्ज स्टीफेंसन, अठारह चौदह। इन आविष्कार के परिणाम से अठारह तीस में पहली रे पहली जो ट्रेन थी वो मैनचेस्टर और लिवरपूल के मध्य चली थी, कब? 1830 में। इस ट्रेन ने उनचालीस मील प्रति घंटे की गति से माल से भरी हुई गाड़ियों को रोक दिया और दुनिया को आश्चर्यचकित कर दिया। बहुत बड़ा परिवर्तन था। संचार प्रणाली में सुधार। 1840 में एक अंग्रेज रोलैंड हिंड ने एक प्रणाली शुरू की जिसके माध्यम से कोई भी ग्रेट ब्रिटेन के किसी भी स्थान पर एक पत्र पे एक पेंस की मोहर चिपकाकर पत्र भेज सकता था। अठारह में सैमुअल मोर्स ने टेलीग्राम मशीन का आविष्कार किया।
टेलीग्राफी का उपयोग दुनिया के महाद्वीपों के बीच तत्काल संपर्क स्थापित करने के लिए किया गया। तो बड़ा आविष्कार था, ठीक है। अठारह सौ छिहत्तर में ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार कर दिया, ठीक है, जिसने बड़ा परिवर्तन कर दिया। तो ये प्रमुख परिवर्तन पेट्रोल इंजन के क्षेत्र में अमेरिका में मोटरसाइकिल बनाने के लिए कई कंपनियां खुली। हेनरी फोर्ड ने कम लागत पे मोटर कारों का निर्माण किया, ठीक है। अठारह सौ उनचालीस में चार्ल्स गुडईयर ने टायर बनाने की जो तकनीक है वो वलनीकरण की प्रक्रिया रबड़ को कठोर बनाती है, तो रबड़ के टायरों ने यात्रा को बहुत आरामदायक बना दिया। तो ये परिवहन के प्रमुख परिवर्तन थे। मैनचेस्टर से वर्सले तक ब्रिडले नामक इंजीनियर ने नहर बनाई पहली सत्रह सौ इकसठ में, ठीक है, ये बड़ा चेंज माना जाता है। रेल के जरिए खानों से बंदरगाह को ले जाने के भाप इंजन का इस्तेमाल जॉर्ज स्टीफेंसन ने किया ही था। तो ये प्रमुख परिवर्तन थे जिन्होंने औद्योगिक क्रांति को बहुत व्यापक तौर पे संभव बनाया, व्यापक तौर पे बढ़ाया। ये एक शुरुआत हमने पढ़ी है। इसके अगले पार्ट में हम औद्योगिक क्रांति के परिणामों की चर्चा करेंगे। औद्योगिक क्रांति का परिणाम क्या हुए, क्या-क्या प्रभाव इसके पड़े। धन्यवाद।